डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स आज दिनांक 1 जुलाई 2020 को पीएनपी कार्यालय पर उपस्थित थे डीएलएड की सेमेस्टर परीक्षा और प्रमोट के संदर्भ में वर्तमान स्थिति जानने के लिए। क्या कुछ बातें निकल करके सामने आ रही हैं, पूरा डिटेल में बात करेंगे। तो यदि आप भी अपनी स्थगित परीक्षा का वेट कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। पीएनपी के द्वारा डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स को यह सूचना दी गई कि पीएनपी के सचिव लखनऊ में किसी मीटिंग में व्यस्त थे। अब मीटिंग किस बात की थी तो इसके बारे में आप स्क्रीन पर एक लेटर देख पा रहे हैं जो कि एससीईआरटी के द्वारा दिनांक 26 जून 2020 को सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी को लिखा गया है। इसका विषय आप देख सकते हैं, डीएलएड प्रशिक्षु 2018 बैच के प्रशिक्षुओं द्वारा प्रेषित ज्ञापन के संदर्भ में। यहाँ पर आप देख सकते हैं डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स लगातार एससीईआरटी को मेल के माध्यम से और फिजिकली भी उनको ज्ञापन सौंप रहे थे अपनी थर्ड सेमेस्टर की परीक्षा के बिना प्रमोट करने के संदर्भ में और डायरेक्टली फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा जुलाई माह के अंतिम सप्ताह में कराने के संदर्भ में। इसी के बारे में एससीईआरटी ने पीएनपी को एक लेटर लिखते हुए यह जानकारी दी गई थी कि किस डेट में किस डाइट के द्वारा लेटर जारी किया गया है और ज्ञापन दिया गया है। इसी के संदर्भ में ये लेटर था जो कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। यहाँ पर छः डाइट के द्वारा और एक किसी अभ्यर्थी के द्वारा ये ज्ञापन दिया गया था एससीईआरटी पर और यही सूचना पीएनपी को दी गई थी एससीईआरटी के संदर्भ में। और आज मीटिंग में भी इसी बात पर चर्चा होनी थी कि डीएलएड के अभ्यर्थियों को किस प्रकार से ट्रीट किया जाए, उनको प्रमोट किया जाए या फिर उनकी सेमेस्टर परीक्षा कंडक्ट कराई जाए। दोस्तों, क्या कुछ फैसला लिया गया है इसके बारे में अभी कुछ जानकारी नहीं है, लेकिन जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि उत्तर प्रदेश शासन भी प्रमोट के संदर्भ में अंतिम फैसला लेने से पहले केंद्र सरकार के उस यूजीसी के रिपोर्ट का वेट कर रही है और उसी के आधार पर प्रमोट के संदर्भ में अपनी गाइडलाइंस भी जारी करने वाली है। तो पीएनपी और एससीईआरटी भी कहीं ना कहीं शासन के दिशा निर्देशों का ही वेट कर रही होगी कि किस प्रकार से अभ्यर्थियों को ट्रीट किया जाए। लेकिन जिस प्रकार से अब डीएलएड के अभ्यर्थियों को भी कंसीडर किया जा रहा है, हो सकता है कि आपके लिए भी कुछ अच्छी खबर भविष्य में देखने को मिल सकती है। लेकिन अंतिम फैसला जब तक पीएनपी के द्वारा कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट जारी नहीं की जाती तब तक आप सभी अपनी थर्ड सेमेस्टर और deled 2019 बैच अपने प्रथम सेमेस्टर की परीक्षाओं की तैयारी करते रहें। आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए बने रहें Career Bit के इस चैनल के साथ। धन्यवाद।